हेलो फ्रेंग्स इस बीए से अप्लोड कर चुके बीए से कर सकते हैं जो स्टोइश मेरा वीडियो पहली बात देख रहे हैं मेरा नाम संदीब है मैंने साइन्स साइन्स से आफ्टर एक्सक्राइब एक्सक्राइब और मैं इस वीडियो में हम इनफर्मेशन कम्मुनिकेशन्स टेक्नलोजी यानि आइसीटी के पार्ट को देखेंगे और यह इस सीरीज का पार्ट सेकंड वीडियो है उससे पहले में एक वीडियो और अप्लोड कर चुका हो आप लोग उसको भी देख सकते हैं तो इस वीडियो में हम जैनरली मेंली कंप क्या है क्या होता है इसमें पढ़ेंगे तो इसमें क्या टर्जिक्स करने जरह देखते हैं तो इस वीडियो में हम वार्टिर्मींग क्या होता है टाइप उफनीगों क्या है य तॉसनेिद्फेर्ट तरह की ज़ो टॉपलोजु से वह tightly उती है और आपके टाइप तो सबसे पहले नेक्टवर्क वाट इस तरह का आपका इस तरह का जाल है या जंजाल है जिसमें आपका एक डूसरे नोट को शेर करता है और इस आपका कोई भी और चीज हो सकती है जिसमें आप आप memory store कर सकते हैं। इन computer network अगर हम computer network की बात करें तो different different जो computing devices होते हैं वो data को exchange करते हैं using data link तो आपके पास एक link होता है यानि आप एक जगे से दूसरी जगापर किस वे में आप एक दूसरी से node से जुड़े हुए हैं इसको topology कहते है वो अभी मैं आपको बताता हूँ तो एक जगे से दूसरी जगापर जब एक connect होते हैं तो उसके माध्यम से data को exchange करते हैं connection बनाने से पहले connection established node आपने एक node से दूसरी node को जब transfer करने हैं किसी data को तो उसको store करने के लिए पहले information को भेलने से पहले आपको एक दूसरी से connection मनाना पड़ेगा और यह connection आप किसी भी topology के माध्यम से बना सकते हो और computer network का सबसे best example आपका internet है तो internet की full form ही है international network international मतलब inter और network मतलब internet जो है आपका this देखिए इंटरने मतलब इलक्रष यहाँ पर है पूर्सी मशिन हैं यहाँ पर हो गई देन आपका switch हो गया, यह आपका port हो सकता है, हाँ हो सकता है, दूसरी machine हो node से connect है, देन आपका server हो गया, server printer हो गया, फिर यह router हो गया आपका, और यह पूरा का पूरा जो network है, आपका network बाहर के दोनिया से कैसे जुड़ा हुआ है, यह internet से, माध्यम से, यह दूसरे से ज़गे पतान आदन पतान कर रहा है देता का तो स्ट्वेंट यह एक network device का network diagram का simple device diagram था now network topologies topologies से मतलब हमें node जो होता है हमारा computer node जो हम कहते हैं या कोई device होता है वो आपस में कैसे connect है way of connection is known as the topologies तो network topologies is the arrangement of the various elements like links nodes of a computer network तो it is the topology structure of a network and maybe the depicted physically or logically physical or logical way में कैसे एक computer दूसरे computer से connect है उसी को network topologies कहा जाता है और physical topology जो होती है वो प्लेस्मेंट जोता वरिस components of a network including device location and cable installation यानि अगर एक computer दूसरे computer से connect है तो किस way में connect है उनका cable का क्या arrangement है किस तरह का जाल है उनका cables का यह पता करता है तो network topologies क्या क्या होती है क्या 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 काम करती है अब network topologies को दो तरह से device कर सकते हैं एक तो physical topology किसमें में cables correct है दूसरे से दूसरा होता है logical topology logical topology सा बहुता चलता है data का flow कैसा हो रहा है बिदना network अब इसके अंदर तो distance between अब इसमें nodes होते हैं physical connection होते हैं transmission rates होता है signal types होता है और आपके different networks में कैसे कैसी topologies work करती है identical है कैसे काम होता है या पता पढ़ता है तो इसमें topologies के अंदर notes आगा physical connection आ गया तो अभी क्या होता है देखें अब type of network topologies के अंदर हमारी जनरली हम साथ तरीगी topologies है जनरली हम देखते हैं देखते हैं तो ती मैश रिंग स्टार बस full connected link line entry एक इस वे में होते हैं जड़ा एक्जांपल देख लिए हम तो आप एक्जांपल देख सकते हैं रिंग structure पहला वाला जो है यह रिंग structure नहीं एक नोट दूसरे से एक रिंग से connect है यानि एक तरह से circular shape में बना रहे हैं और नोट जो है आप अरेंडमेंट इस तरह से हो रहा है तो एक एक नोट जो है आप at most two node से connect है यानि एक left hand में एक right hand में उसी तरह से mesh में क्या होता है एक node दूसरी node से काफी way में connect होता है और mesh का जो special term है वो fully connected है this is the fully connected जो है यह आपका यह भी एक तरह है fully connected को इसको भी आप mesh कहेंगे इसको भी आप mesh कहेंगे और यह special case है क्योंकि जिसमें सारे node दूसरे node से connect है अगर आपके node में आपके network में साथ node है तो साथ हो के साथ हो आपस में connect है तो इसको connect करने के लिए कितनी cable चाहिए होंगी यह काफी बार कोशन पूछा रहा है तो इसके लिए अगर लेग है तो अगर आपके इसके लिए प्रूमा पर पसे न इंट्व एन प्रस वन अपॉंट टू इतनी सारी चेबल्स आपको चाहिए होंगी फुली connected cables को फुली connected topology के अंदर सारे nodes को connect करने के लिए ओके दूसरा है रिंग लाइन structure लाइन में एक पंक्ती बन जाती है रो और कॉलम में तो लाइन होता है एक लाइन होता है एक कॉर्णर वाले एक से connect होता है बीच वाले दो से connect होते है यह तरह से अगर इसको last वाले क फॉलो करते है इसको स्टैक्स कहते है एक होता है बस बस में क्या होता है बीच में जिन जो पहले हैं या फिर नोट सब्सक्राइब तो जनरली हमारी तीम तरगी होते हैं यह एक है इसमें आपका लेन होता है मैन होते हैं इसको देखे तो पहला है हमारा लेन इसको फिल फॉर्म है लोकल एरिया नेटवर्क और लोकल एरिया नेटवर्क is a computer network that interconnects computer within a limited area किसी छोटे place में land के connection को established किया जाता है सच्छा एस residential एरिया, school area, laboratory, university campus, office building और network equipment जो होते हैं सकंदर वो थोड़े limited होते हैं और इमें आपस में locally managed किया जाता है इसको locally managed किया जाता है तो आपका मैं फिर से इसे एक्जामपल लेंके रेसिजेंशल एरिया, स्कूल एरिया, लेवर्टरी एरिया, यूनिवर्स्टी एरिया, कैमपस, ऑफिस बिल्दिंग और इसी तरह की जितनी भी नेक्वर्क होते हैं उनको रोकली मेलेज किया जाता है इस एक्जामपल है, एक तरह की बिल्डिंग है, इस बिल्डिंग सिकलतर कैसे क्प्यूटर आपस में एक दूसे से कनेक्ट है, इस लोन ऊजा लोकल एरिया नेक्वर्क, नाओ, next is a wide area network, wide area network सबसे बड़ा होता है इस सम्में से, wide area network telecommunications network or computer network और लाज जोग्रिफिकल डिस्टेंस एक देश के दूसरे देश में अगर हम एंडू से बात करनी है इसका बैस इंसांपल है इंटरनेट इसके हम यूज करते हैं बिजनेस के लिए एजुकेशन परपस के लिए गवर्मेंट अपने अपने लिए यूज करती है गेटा का ट्रांसफर करती है और स्टाफ स्ट्वेंट्स क्लाइंट्स और पायर्स जैसे अगर अगर अपना समाल बेचना है विदेशों में तो इसको मैं कहते हैं मैं की जो डेफिनेशन है ये करता है ये आप सबस्क्राइब करें हमृच से नेटक्वर्क तो बड़ा होता है देंटके के अंदर हम देखी है तो मैं का ऐक्सांपल रही हो सकता है इसको हम लेमें तरीकिसे मशीन अध्रस भी कहते हैं माशिन एग्रस भी कहते हैं दूसरा है पाहिव यह मैक आईच जो होता है त्यक्ति यह फिजिकल लेवल पर होता है आईपी आईटर स्पोर्ड कार्द पर होता है इसको हम स्टैबिश करते है और यह तो वह आपके आईपी अग्रसarros और सकते हैं और यह आपके जो मैंडार होते हैं वह इसको बना डेंड करने के बाद इसके ऊपर मेक अज्रस करते हैं यह always same रहता है हमेशा सेम रहता है इसको फिर भी कुछ लोग software की help से change कर देते हैं Okay but physical address जो होता है, Mac address होता है, इसको change करना मुश्किल होता है केवल आप machine आप इसको किसी software से ही change कर सकते है Mac address जो generally होता है manufacture द्वारा established होता है और इसको हम network interface controller की द्वारा established बनाते हैं में इसको इसको स्टोर किया सकता है कि नेक्स्ट है आइपी अग्लाइस मेशीन अग्लेट्स ओता ओव फिुसीकल लेवलबे था आइपी एड्लेस प्रेंट जो है आपका आपका। devices computer network काम कर रहा है उनका physical address के साथ साथ एक IP address भी होगा ठीक है और IP address दो तरह के principle को सब करता है एक तो host और network identification यह उनकी location को donate करता है अब जो IP version 4 है यह आपको मैं बताएता हूँ IP version 4 is the fourth version of the internet protocol यह तरह का protocol है जो भी 93 में established हुआ था first version इसका आया था आयपी वर्जल का आयपी वर्जल फस्ट हो था 1983 में आयता हूँ जिसको अर्पानेट के द्वारा प्रसुत किया गया था ओके इस वर दा प्रोटोकॉल अब यानि एक इंटरेट का सबसे और प्रोटोकॉल है और इसका जो एड्रेस का जो बिट साइज होता है वह 32 बिट का होता है यानि 32 बिट का होता तो यानि पूरी दुनिया में अगर इस लिए नाटी नाटी के आसपास उनको लगा कि हम इससे ऊपर कर चुके है इस लिए एक नए डिया गया आईपी वर्जल सिक्स और यह जो एक इक्सम्पल मैंने बताया आपको 10.122.34.23 तो इसमें पहले आठ बिट आपको रिप्रेजेंट करेंगे इसको 32 बिट का हो जाएगा हरे की वैल्यू हमेशा 255 से कम होनी चाहिए अगर आपके पेपर में काफी बार पुछा गया है कि आप इसमें से पता एक वैल्यू को जोडने के लिए केवल डेसिमल का यूज करना पड़ता है अगर किसी और का यूज करना कर रहा है तो बहुत ही बहुत सी जगह वह एक डरेट डैश कुछ इसा यूज करते हैं तो आईपी अड्रस नहीं होते हैं और आईपी अड्रस इसमें केवल तू कि आईपी वर्जन और कम हो रहा है ज्यादा कम हो रहे है तो उन्होंने आईपी वर्जन 6 निकाल दिया और जिसको फुली डिप्लोमेट कर दिया तूठाउन 6 में आपको कभी कभी खोलेंगे अपनी प्रॉपर्ट्री से जाकर तो आपको दो तरक एड्रस दिखाए देगे आईपी वर्जन 4 और आईपी वर्जन 6 में यह आपका 128 बिटका होता है और इस तरह हम इसमें टूरेश्ट वाइंटेट वाइंट वाइंटेश्ट के एड्रस को स्टोर करा सकते हैं और दुनिया के अंदर जो कि अपने हमें बहुत बदी वैल्यू है जिसके अंदर अप्र पोट अग्रस में होता है एक पोट इस पोट इस एक यॉरल में आपने डाला इसका यॉनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर लेते हैं तो आपने एक्जांपल लेका स्थीव है तो हमारे कम्योंट इस्टर्म में डिफरेंट इफरेंट इपलिगर इसकार्ट आपके पर में तुद्ट में पर में केवल पोशिश करते हैं वो आपको किवल की बारे में पता चले तो इसमें एक जब आप एक जगे से दुसरी जगे पर देटा भेज रहे हैं तो आपको एक प्रक्षाइन हो जाता है और यह जो सॉक्ट एग्रस होता है यह डिफरेंट डिफरेंट तरह की जो अप्लिकेशन होती है उनको यूज्स करती है जैसे आपकी इंटरेन एक्स्फ लॉर्ग हो सकता है स्काइप हो सकता है या फिर वाटसैप हो सकता है या अई कंप्यूटर पर एक्षाम से पह Jeffrey आपके जितले भी टॉपिकर है को फिर भी आको पो डुमार गूंद तक रा भी की डाना भी कुए अ क्राद आईना भी कोई हां घू कोई यह इंडा था उआ